justice for MTS exam 2024 SSC MTS का जो पेपर में इतना बड़ा धांधली हुआ है 30 से 35 जन फर्जी छात्र बैठे थे एग्जाम देने के लिए, जो कि पूरा पूरी खुलासा हो चुका है, आप लोगों को पता चल चुका है। अब सबसे बड़ा सवाल यही है कि क्या SSC MTS के जो लाखों के तादाद में जो छात्र एग्जाम दिए थे उनको क्या सुनवाई मिलेगी कि नहीं मिलेगी, क्या फिर से रीशेड्यूल यानी कि फिर से एग्ज़ाम होगा कि नहीं होगा। इसको लेकर पूरा पूरी अगर मैं बोलूँ तो जंग छिड़ चुका है पूरे भारतवर्ष में एसएससी डिपार्टमेंट के साथ। अभी खबर निकलकर क्या सामने आ रही है आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ। सबसे पहले आप लोगों को मैं क्लियर कर दूँ कि जो एग्ज़ाम है वो रीशेड्यूल होगा कि नहीं, फिर से कंडक्ट होगा कि नहीं, उसके लिए करना होगा लड़ाई, ट्विटर पर प्रोटेस्ट करना होगा। और जो सारे छात्र हैं वो लोग तो फिजिकली जाकर ऑफिस के सामने धरना देकर तो बैठे ही है, लेकिन क्या इस तरह करने से एसएससी सुनवाई करेगी कि नहीं करेगी। आप लोगों को मैं बता दूं, सबसे पहले बात जांच करने का तो पूरा पूरी प्रमाणित हो चुका है कि SSC MTS के एग्जाम में पूरा पूरी घोटाला हुआ है। यहां पर 35 जन गिरफ्तार हुए हैं और फर्जी जो एग्जाम सेंटर पर बैठे थे एग्जाम देने के लिए कैंडिडेट वो भी पकड़े गए हैं। अब रहा बात कि क्या भारतवर्ष के सभी एग्ज़ाम सेंटर में, सभी सेंटर में जो एग्ज़ाम हुआ था हर शिफ्ट का, क्या सब कैंसिल करना पड़ेगा? जी नहीं, मैं अगर अपना ओपिनियन बोलूँगा, क्योंकि छात्र बहुत मेहनत करके एग्ज़ाम देते हैं, फिर से दोबारा पेपर देने में किसका कैसा पेपर जाएगा नहीं जाएगा, मैं एसएससी को यही साफ साफ बोलूँगा कि भैया आप लोग अच्छे से फिर से और एक बार जाँच कमेटी को बैठाइए, भारतवर्ष के कौन से एग्ज़ाम के सेंटर पर कौन से शिफ्ट में धांधली हुआ है उसको अच्छे से निकालिए और निकाल कर उसी शिफ्ट का एग्ज़ाम को पूरा रद्द करिए और फिर से कंडक्ट करवाइए। ये रहा पहला ऑप्शन। और दूसरा ऑप्शन सेंटर टीसीएस, भला ये वेरिफिकेशन में कैसे गलती कर सकती है, वो भी इतना बड़ा गलती कि छात्रों को अलाउ कर दे रही है, बाद में पता चल रहा है कि वो फेक और फर्जी छात्र है। फिलहाल आप लोगों को बता दूं, प्रोटेस्ट करना होगा। जितने भी बड़े बड़े यूट्यूब चैनल वाले टीचर्स लोग हैं वो लोग भी अब समर्थन कर रहे हैं। एक डेट बैठेगा और ट्वीट किया जाएगा कि फिर से रीशेड्यूल एग्जाम कंडक्ट कराना होगा। फिलहाल के लिए एग्ज़ाम फिर से कंडक्ट कराना होगा, आप लोग तैयारी में जुटे रहे और कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें। जैसे ही कोई भी अपडेट आता है संग संग आप लोगों तक मैं अपडेट पहुंचा दूंगा। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ, कुछ नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए आज का मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए thank you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।